दोस्तों, स्वागत है एक नई कहानी में। दोस्तों, जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।
हरदोई के लोनार कोतवाली इलाके में एक छात्रा से नशीला पदार्थ पिलाकर दो युवकों द्वारा रेप करने और अश्लील फोटो वीडियो बनाकर लगातार दो साल तक ब्लैकमेल करने का मामला सामने आया है। इसके बाद फोटो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल करने का भी मामला सामने आया है। इस मामले में छात्रा ने कार्रवाई किए जाने की मांग करते हुए एएसपी को प्रार्थना पत्र दिया। अपर पुलिस अधीक्षक ने बताया कि इस पूरे मामले को संज्ञान में लेते हुए मुकदमा दर्ज किया गया, साथ ही आवश्यक कार्रवाई भी की जा रही है। नशीला पदार्थ पिलाकर किया था गैंगरेप पीड़िता छात्रा पिता के साथ अपर पुलिस अधीक्षक पश्चिमी दुर्गेश कुमार सिंह के पास पहुंची। पीड़िता बीएससी फाइनल ईयर की छात्रा है। यह छात्रा शहर के एक कोचिंग संस्थान में पढ़ाई करती है। छात्रा का आरोप है कि जब वह कोचिंग जाती है तो योगेश उर्फ गोलू सिंह और प्रदुम मिश्रा दो वर्ष पहले से छेड़खानी अश्लील हरकत करते हुए उसका पीछा करते चले आ रहे थे। आरोप है कि दो साल पहले दोनों आरोपी पीड़िता को बहला फुसलाकर शहर से दूर किसी अज्ञात स्थान पर ले गए। इसके बाद आरोपी ने कोल्ड ड्रिंक में कोई नशीला पदार्थ पिलाकर उसके साथ दोनों ने बारी बारी से पीड़िता के साथ रेप किया। आरोपियों पर इस घटना का फोटो और वीडियो बनाने का आरोप है। दो साल तक करता रहा ब्लैकमेल। आरोप है कि इसके बाद इन दोनों लोगों ने दो वर्षों से उसका शारीरिक शोषण करना शुरू कर दिया। इसके बाद आरोपियों ने पीड़िता का फोटो और वीडियो बनाकर दो सालों तक उसे ब्लैकमेल कर गैंगरेप किया। पीड़िता का कहना है कि जब इसका विरोध करती है तो आरोपी गाली गलौज करता है। साथ ही आरोपी पीड़िता को गला दबाते हुए जान से मारने की धमकी देते हैं और मारपीट करता है। इन लोगों ने जो वीडियो बनाई है वह आरोपियों के फोन में सेव है। इसके साथ ही वीडियो डिलीट करने के बदले आरोपी दो लाख रुपए की मांग करता है। साथ ही आरोपियों पर रुपये नहीं देने पर देह व्यापार करने के लिए मजबूर का भी आरोप है। पीड़ित ने कहा कि इस मामले में अगर कार्रवाई नहीं हुई तो सुसाइड के लिए विवश होगी। मामला लोनार थाना क्षेत्र के एक गांव का है। वहां की रहने वाली बीएससी की छात्रा ने बताया कि वह कोचिंग पढ़ने जाती थी। इसी बीच तेरिया निवासी दो युवक उसे रास्ते में रोककर छेड़खानी करते ध। छात्रा ने आरोप लगाया है कि करीब दो साल पहले उन दोनों ने उसे कोल्ड ड्रिंक में कोई नशीला पदार्थ मिलाकर पिलाने के बाद दोनों ने उसके साथ दुष्कर्म किया था और उसका अश्लील वीडियो भी बना लिया था। युवक इस वीडियो को वायरल करने की धमकी देते हुए उसके साथ कई बार दुष्कर्म कर चुके हैं। सोमवार को एसपी राजेश द्विवेदी के सामने शिकायत लेकर पहुंची छात्रा ने बताया कि आरोपी दोनों युवक उसे देह व्यापार करने के लिए दबाव बना रहे हैं। वीडियो डिलीट करने के लिए दो लाख रुपए मांग रहे हैं।
एसपी के आदेश के बाद एएसपी पश्चिमी दुर्गेश कुमार सिंह ने सीओ हरपालपुर सत्येंद्र कुमार सिंह को तुरंत सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए। इसके साथ ही छात्रा को महिला थाना एसएचओ के साथ मेडिकल के लिए भेज दिया। इधर देर शाम एसएचओ लोनार विनोद कुमार यादव ने आरोपी को हिरासत में ले लिया है। वहीं मास्टरमाइंड दूसरा युवक फिलहाल फरार है, उसकी तलाश की जा रही है। जानकारी के मुताबिक मामला लोनार थाने के एक गांव का है। वहां रहने वाली बीएससी की छात्रा कोचिंग पढ़ने जाती थी। उसी बीच तेरिया निवासी प्रधुम्न मिश्रा पुत्र मुनेंद्र मिश्रा और सकरा निवासी योगेश सिंह उर्फ गोकू पुत्र बबलू सिंह उसे रास्ते में रोककर छेड़खानी करता था। छात्रा का आरोप है कि करीब दो साल पहले उन दोनों ने उसे कोल्ड ड्रिंक में कोई नशा पिलाकर बेहोश कर दिया, फिर बारी बारी से दोनों ने दुष्कर्म किया। उसी बीच उसका अश्लील वीडियो बनाया गया। वीडियो वायरल करने की धमकी देते हुए उसके साथ दोनों ने कई बार दुष्कर्म किया। सोमवार को एसपी राजेश द्विवेदी के सामने पहुंची उस छात्रा का कहना था कि आरोपी युवक उसे देह व्यापार करने के लिए कहते थे। वीडियो डिलीट करने के लिए दो लाख रुपए।